ईमली दिलचस्प ट्विस्ट और ड्रामा के लिए कमर कस रही है। ईमली और आदित्य सभी बाधाओं से लड़ने और अपने प्यार को जीत दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि मालिनी चाय का प्याला आसान नहीं है और यहाँ वह इससे लड़ने और आदित्य को वापस लाने के लिए तैयार है। मालिनी किसी भी स्तर तक गिरने के लिए तैयार है और कुछ भी करने के लिए तैयार है और यहाँ वह आदित्य पर बदसूरत आरोप लगाती है। मालिनी ने आदित्य पर बलात्कार के आरोप लगाए और यहाँ त्रिपाठी परिवार हैरान रह गया और इसे बाहर नहीं जाने दे सकता। त्रिपाठी परिवार बिखर जाता है और निर्णय लेता है कि मालिनी आदित्य की पत्नी है और ईमली को बाहर जाने के लिए कहती है। ईमली भी आँसू बहा रही है और नहीं जानती कि वर्तमान स्थिति पर कैसे प्रतिक्रिया दी जाए। आगे और नाटक और धमाका का क्या इंतजार है। कहानी में बड़े उतार चढ़ाव आते हैं जहां अंततः आदित्य और ईमली का अंत होता है। आदित्य और ईमली का भरोसेमंद रिश्ता तब टूट जाता है जब मालिनी साबित करती है कि आदित्य उसके साथ सोया था। त्रिपाठी अपना अंतिम निर्णय लेते हैं कि मालिनी ही उनकी बहू होगी, जब आदित्य ने उसे पत्नी का अधिकार दिया था। ईमली को मानसिक और भावनात्मक रूप से टूटने का सामना करना पड़ता है जब मालिनी उसे और अधिक उकसाती है कि आदित्य पिछली रात से कुछ भी याद नहीं रखने का नाटक कर रहा है। चीजें काफी हद तक ट्रोल हो जाती हैं क्योंकि ईमली का मानना है कि आदित्य ने वास्तव में उसके प्यार और उसके भरोसे को धोखा दिया है। इस प्रकार वह अपनी शादी को छोड़ देती है। ईमली टीवी सीरियल का ये दिल दहला देने वाला सिलसिला यही खत्म नहीं होता है। ईमली फिर उस घर को छोड़ने का फैसला करती है जहां उसका कोई नहीं है। मीठी, नानी और ईमली अंत में त्रिपाठी हाउस से बाहर निकलते हैं, जबकि आदित्य दिल टूटने और दोषी के पीछे खड़ा है। और अब हम आदित्य और त्रिपाठी को एक बड़ा सबक सीखते हुए देखने के लिए बहुत उत्साहित हैं।